Welcome back to guys English toy story and स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। एंड गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए गाइस हम स्टोरी में आगे बढ़ते हैं। एंड आज का हमारा स्टोरी का जो टाइटल होने वाला है वो है Grateful Animals and Ungrateful Man. देखिए गाइस, ग्रेटफुल का जो हिंदी मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा आभारी, या फिर हम बोल सकते हैं एहसानमंद। तो यहाँ हम बोलेंगे आभारी जानवर और अनग्रेटफुल मैन। देखिए गाइस, अनग्रेटफुल अनग्रेटफुल मैन का जो हिंदी मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा एहसान फरामोश। तो हम इसे बोलेंगे Grateful animals and ungrateful man, अर्थात आभारी जानवर और एहसान फरामोश आदमी। देखिए गाइस, एहसान फरामोश का जो हिंदी मीनिंग या बोल सकते हैं, अगर आप नहीं समझ रहे हैं तो मैं बता दूं कि एहसान फरामोश का अर्थ होता है जिनकी हम मदद करते हैं और वो बाद में हमें बोलते हैं कि आपने हमारी मदद नहीं की, उसे हम एहसान फरामोश बोलते हैं। तो वही आज का हमारा टाइटल है एंड मुझे आशा है कि आप टाइटल को समझ गए होंगे। एंड चलिए गाइस हम स्टोरी में आगे बढ़ते हैं और इसे अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। तो चलिए देखते हैं आखिर स्टोरी में क्या कुछ कहा गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। हियरिंग स्ट्रेंज नॉइसेस। देखिए गाइस, हियरिंग का अर्थ हो जाएगा सुनकर एंड स्ट्रेंज का अर्थ हो जाएगा अनोखे एंड नॉइसेस का अर्थ हो जाएगा आवाज़ें। तो हम इसे बोलेंगे अजीब सी आवाज़ें सुनकर। अ मैन नेम रामू, अर्थात रामू नाम का एक व्यक्ति या एक आदमी। पीप्ड, पीप्ड का अर्थ हो जाएगा झांका, क्योंकि पीप का अर्थ होता है झांकना, जबकि ईडी लगा हुआ है मतलब पीप्ड अर्थात झांका। तो रामू नाम का एक व्यक्ति झांका, कहाँ झांका? तो इनटू अ वेल, एक कुएं में, एंड और सॉ और देखा, क्योंकि ये सी का पास्ट लगा हुआ है कि जो रामू नाम का जो व्यक्ति है उन्होंने एक कुएं में झांका और देखा कि, दैट का अर्थ हो जाएगा कि, there was अर्थात वहाँ था, अ मैन एक व्यक्ति, अ टाइगर एक बाघ, एंड और अ मंकी और एक बंदर था। कहाँ? स्टक इनसाइड अर्थात उस कुएं के अंदर फंसे हुए थे। ये यहाँ कहने का अर्थ है। उसके बाद गाइस हम चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होता है। The man from the well shouted. अब देखिए यहाँ कहने का अर्थ है कि जो व्यक्ति कुएं के अंदर था, देखिए the man from the well shouted यानी कुएं के अंदर जो व्यक्ति था वो चिल्लाया। शॉटेड का अर्थ होता है चिल्लाया। तो जो कुएं के अंदर जो व्यक्ति था उन्होंने चिल्लाया। अब देखिए वो चिल्लाकर क्या बोलता है, can you help us get out. अब देखिए इसका जो हिंदी मीनिंग होगा वो होगा क्या आप हमें बाहर निकलने में मदद कर सकते हैं।
Can you help us get out. तो चलिए आगे देखते हैं कि आखिर जो व्यक्ति है रामू वो क्या बोलता है। The tiger and the monkey also plead. अब यहाँ कहने का अर्थ है कि बाघ और बंदर ने भी विनती की, यानी कि जो कुएं के अंदर व्यक्ति था उन्होंने भी कहा कि क्या आप हमें बाहर निकलने में मदद करेंगे। साथ ही जो टाइगर था और जो बंदर था उन्होंने भी उनसे विनती की, यानी कि बाहर निकलने के लिए। उसके बाद चलिए हम देखते हैं कि आखिर जो रामू है वो क्या उनको बाहर निकालने में या बाहर निकलने में मदद करता है या नहीं। तो चलिए देखते हैं। Ramu was a clever man. देखिए यहाँ कहने का अर्थ है कि जो रामू नाम का जो व्यक्ति था वो एक क्लेवर अर्थात चालाक व्यक्ति था, ये यहाँ कहने का अर्थ है। उसके बाद गाइस हम चलिए आगे चलते हैं एंड देखते हैं कि क्या जो रामू है वो उन सबको बाहर निकलने में हेल्प करता है या नहीं। तो चलिए देखते हैं। He asked the three inside the well. अब देखिए यहाँ कहने का अर्थ है ही यहाँ जो है वो रामू के लिए प्रयोग किया गया है। तो जो रामू है वो उन लोगों से पूछा, किन से? उन तीनों लोगों से, यानी कि तीन लोगों से नहीं बोल सकते हैं बल्कि बंदर से और बाघ से और जो कुएं के अंदर जो व्यक्ति था वो उन तीनों से पूछा, यानी कुएं के अंदर जो वो तीनों थे उनसे पूछा। अब चलिए देखते हैं कि आखिर जो रामू है वो क्या उनसे पूछता है। If I help you all out. अब देखिए यहाँ कहने का अर्थ है कि अगर मैं मदद करता हूँ ऑल आउट यानी कि आप सबकी मैं अगर मदद करता हूँ, what will I get in return, तो बदले में मुझे क्या मिलेगा। यानी कि ये जो बात है वो रामू के द्वारा उन तीनों से कहा गया कि अगर मैं आपकी मदद करता हूँ, आप सबकी मदद करता हूँ तो मुझे बदले में क्या मिलेगा। What will I get in return अर्थात बदले में मुझे क्या मिलेगा। उसके बाद देखिए आगे जो व्यक्ति है वो क्या बोलता है, the man said, यानी कि इसके पूछने के बाद जो व्यक्ति है वो बोला। देखिए the man said यानी जो कुएं के अंदर जो व्यक्ति था उन्होंने कहा। अब चलिए देखते हैं जो व्यक्ति है वो क्या बोलता है। I will do as you say, यानी जो कुएं के अंदर जो व्यक्ति था उन्होंने कहा कि I will do यानी कि मैं करूँगा जैसा आप कहेंगे। यानी कि जो कुएं के अंदर है व्यक्ति वो रामू से बोल रहा है कि आप जैसा कहेंगे मैं वैसा ही करूँगा, से यानी कि I will do as you say. उसके बाद चलिए आगे देखते हैं। The tiger said, उसके बाद जो टाइगर है वो भी बोला। तो देखिए टाइगर क्या बोलता है, I will help you in time of need. अब देखिए गाइस जो टाइगर है वो भी रामू से बोल रहा है कि मैं आपकी मदद करूंगा, I will help you in time of need यानी आवश्यकता के समय मैं आपकी मदद करूंगा। ये बात जो है वो टाइगर के द्वारा रामू को बोला गया। उसके बाद चलिए अब एक मंकी बचा है, वो मंकी क्या बोलता है तो आगे बताया गया है the monkey said, यानी जो मंकी था कुएं के अंदर जो मंकी फंसा हुआ था वो भी कहा। अब देखिए वो क्या बोलता है, I will come to you when you call me, यानी कि यहाँ जो मंकी है वो भी उस व्यक्ति से बोल रहा है कि मैं आऊँगा, I will come to you यानी कि मैं आपके पास आऊँगा, व्हेन जब, you call मी यानी कि जब भी आप मुझे बुलाएंगे मैं आपके पास आऊँगा, यानी कि जब भी कोई मदद की शायद ज़रूरी होगी तो जिस समय आप मुझे बुलाएंगे मैं उस समय आ जाऊँगा। ये जो बात है वो बंदर के द्वारा बोला गया। अब चलिए गाइस हम अगले स्लाइड में चलते हैं और देखते हैं कि इन सारे शर्तों के बाद जो रामू है वो उन सब की मदद करता है या कुछ और ही शर्त रखता है। तो चलिए हम अगले स्लाइड में चलते हैं और देखते हैं कि आगे क्या कुछ होता है। तो चलिए गाइस हम अगले स्लाइड में आ गए हैं एंड हम अगले स्लाइड में जानेंगे कि क्या जो रामू है वो उन सबको बाहर निकलने में मदद करता है या नहीं, क्योंकि वे तीनों जो हैं वो अपने अपने शर्त को रामू के सामने रख दिया है। तो चलिए देखते हैं। When, when का अर्थ हो जाएगा जब, they all came out यानी यहाँ कहने का अर्थ है कि जब वे तीनों बाहर आ गए, यानी कि जब रामू के द्वारा उन तीनों को बाहर निकाल लिया गया। उसके बाद देखिए only the tiger and the monkey thanked Ramu for saving them. अब देखिए गाइस जब वे तीनों बाहर आ गए हैं या बोल सकते हैं रामू के जो रामू के द्वारा जब उनको बाहर निकाल लिया गया तो केवल जो टाइगर और जो मंकी है वो उन्होंने रामू को thank बोला, यानी कि धन्यवाद दिया। किसके लिए? तो फॉर सेविंग देम, यानी कि उनकी जीवन को बचाने के लिए या उनको बचाने के लिए उन्होंने रामू को धन्यवाद दिया। बट लेकिन the man did not, लेकिन जो व्यक्ति था उन्होंने रामू को धन्यवाद नहीं दिया या बोल सकते हैं उन्होंने thanks नहीं बोला। ये यहाँ कहने का अर्थ है। उसके बाद चलिए आगे चलते हैं एंड देखते हैं कि वो व्यक्ति है वो रामू के साथ क्या करता है। तो चलिए देखते हैं। इंस्टेड, इंस्टेड का अर्थ हो जाएगा के बजाय। जब भी हमें सेंटेंस में या कभी भी हमें इंस्टेड मिले तो इसका अर्थ हो जाता है के बजाय। तो जो व्यक्ति है उन्होंने तो धन्यवाद नहीं दिया, उसके बजाय वो देखिए क्या बोलता है। He said, उन्होंने कहा, टू रामू, यानी कि जो व्यक्ति था उन्होंने रामू से कहा। अब चलिए देखते हैं कि वो व्यक्ति है वो रामू से क्या बोलता है, वो हमें आगे देखने के लिए मिलेगा। तो चलिए देखते हैं।
I could have come out myself. अब देखिए गाइस, जो व्यक्ति था वो रामू से कहा, यानी कि he said to Ramu, यानी कि रामू से उन्होंने कहा कि I could have come out myself, यानी कि मैं अपने आप बाहर आ सकता था, या यहाँ कहने का अर्थ हो जाएगा कि मैं अपने आप को बाहर कुएं से निकाल सकता था। ये जो बात है वो उस व्यक्ति के द्वारा रामू को कहा गया। उसके बाद चलिए आगे देखते हैं क्या होता है। बट लेकिन, I was only testing if you would help or not. अब देखिए गाइस, यहाँ जो व्यक्ति है वो रामू से यह बोल रहा है कि मैं खुद को बाहर ला सकता था, but I was only testing, कि मैं केवल जांच कर रहा था, यानी कि मैं परीक्षा ले रहा था कि इफ का अर्थ यहाँ हो जाएगा कि you would help or not, कि आप हमारी मदद करते हैं या नहीं, ये मैं चेक कर रहा था। ये जो बात है वो उस व्यक्ति के द्वारा रामू को बोला गया। देखिए गाइस, यहाँ जो व्यक्ति है वो हेल्प करने के बाद वो पलट गया, या बोल सकते हैं कि एहसान फरामोश हो गया, क्योंकि वो अपना अब बात कहने लगा कि मैं ऐसे कर सकता था, बाहर आ सकता था, मैं चेक कर रहा था। ये सारी बातें वो व्यक्ति के द्वारा रामू को बोला जाने लगा। और फिर हम चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं कि आगे और क्या कुछ होता है। तो चलिए देखते हैं। He refuse to thank Ramu for helping him. अब देखिए गाइस, यहाँ कहने का अर्थ यह है कि जो व्यक्ति था उसके लिए यहाँ ही का प्रयोग किया गया है, और जो उस व्यक्ति ने मना कर दिया, यानी कि ही रिफ्यूज टू thank, यानी जो व्यक्ति था उन्होंने धन्यवाद देने से रामू को मना कर दिया। तो किसके लिए धन्यवाद? फॉर हेल्पिंग हिम, यानी जो रामू है वो कुएं से उनको बाहर निकालने में जो मदद किया उसके लिए जो व्यक्ति है उसे धन्यवाद कहने से रामू को मना कर दिया कि मैं धन्यवाद नहीं कहूँगा, क्योंकि मैं चेक कर रहा था कि आप मुझे निकालते हैं कि नहीं, मैं खुद से बाहर आ सकता था। ये यहाँ उस व्यक्ति के द्वारा रामू को बोला गया। तो गाइस, हमारा स्टोरी यहीं पे समाप्त होता है, और जो व्यक्ति है उन्होंने साफ साफ धन्यवाद कहने से मना कर दिया, इनकार कर दिया। शायद यही कारण है कि टाइटल में Grateful animal and ungrateful man की टाइटल को लिखा गया है। तो गाइस, हमने देखा कि किस प्रकार से जो जानवर हैं वो एक एहसान फरामोश निकले, एहसान मंद निकले, जबकि जो वहीं एक व्यक्ति है वो एहसान फरामोश निकल गया। एंड चलिए गाइस, हम स्टोरी में आगे मोरल को भी देखते हैं एंड आखिर मोरल में क्या कहा गया है उसे भी हम समझने का प्रयास करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि मोरल में क्या कुछ कहा गया है। तो देखिए आज का मोरल है, We should never be ungrateful to anyone. अब देखिए गाइस, पहले यहाँ तक समझ लेते हैं। एंड यहाँ तक कहने का अर्थ यह है कि हमें कभी भी किसी के प्रति एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए, क्योंकि अनग्रेटफुल का अर्थ हमने आपको पहले ही बता रखा है कि एहसान फरामोश होता है। तो हमें कभी भी किसी के प्रति एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए। स्पेशली मुख्य रूप से those who help us in need, यानी कि मुख्य रूप से उनके लिए जो हमारी मदद करते हैं आवश्यकता के समय, यानी कि मुख्य रूप से हमें उन लोगों के प्रति एहसान फरामोश नहीं होना चाहिए जो हमारी मदद करते हैं आवश्यकता के समय। ये यहाँ कहने का अर्थ है। तो गाइस ये बिल्कुल सत्य है और ऐसा हमें कभी भी दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए जो हमारी मदद करते हैं। तो गाइस स्टोरी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड कमेंट कीजिएगा। गाइस आप डायग्राम में यहाँ भी देख सकते हैं कि जो रामू है वो यहाँ आपको नज़र आ रहा होगा एंड जो कुएं के अंदर जो व्यक्ति है वो यहाँ आपको दिख रहा होगा और जो बंदर है वो भी यहाँ दिख रहा है एंड जो बाघ है वो भी आपको नज़र आ रहा होगा। एंड गाइस स्टोरी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। एंड गाइस यदि आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड गाइस हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।